हमको शॉर्ट में केवल समझा दो कि B.Ed के लिए एलिजिबल है कि नहीं है। हम यूट्यूब पर पचास को वीडियो खंगाल रहे हैं और उससे हम समझ रहे हैं कि B.Ed वाले का डिग्री वैलिड है कि नहीं है। तो देखो भाई, शॉर्ट में ना केवल तुम्हारे साथ एक चीज हो सकता है, तुम्हारा सी कट सकता है। और दुनिया में सी कटवाना बहुत आसान है, किसी भी काम में बेवकूफी का आप वो दीजिए, हाँ ये सी वो जो अब्यूजिव वाला जो स्लैंग है वही, ठीक है। शॉर्ट में केवल आपका सी कट सकता है, तो वीडियो को स्किप करो, समझो, चार जगह यूट्यूब पे चैनल पे जाओ, समझ में नहीं आ रहा है, बहुत कंफ्यूजन हो रहा है। देखो कंफ्यूजन जो होता है ना वो उसको ज्यादा है जो रीड खुद से नहीं करता है। एंड रीड करने के लिए भैया आपके पास लाइब्रेरी सेंस होना चाहिए, थोड़ा सा रीडिंग हैबिट होना चाहिए। एंड ये तो ऑब्वियस सी बात है कि it is rich people who have libraries, poor people only have screen. जो वो ये वीडियो से वो वीडियो, वो वीडियो से ये वीडियो, ये ज्ञान दे रहा है, वो ज्ञान दे रहा है। और ज्ञान का बेसिस क्या है आपको उस B.Ed की एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया पर, वो ज्ञान का बेसिस क्या है कि भाई कोई है सीटेट की तैयारी कराती है, उनका यूट्यूब पे पांच मिलियन सब्सक्राइबर है, तो उन्होंने B.Ed पर कुछ बकवास कर दिया तो सही है। क्यों? क्योंकि भाई आप ऐसा क्यों सोच रहे हो कि किसका यूट्यूब पर पांच मिलियन सब्सक्राइबर किसी का चल गया, कोई डी ट्रिपल एस बी की तैयारी कर रहा है, डेढ़ मिलियन सब्सक्राइबर है, तो वो कुछ भी बोल रहा है तो बहुत फैक्ट्स को चेक करके बोल रहा है, बहुत जाके एनईपी को पढ़ रहा है, बहुत जाके ठीक चीजों को ठीक से चेक कर रहा है। कुछ नहीं कर क्या रहे हैं, मान लो हिंदुस्तान टाइम नाम का एक अखबार खोले जहां पर एक न्यूज छपा रहेगा कि आदमी ने कुत्ते को काट लिया, वही उनके लिए न्यूज हो गया, ठीक है। उस तरह का न्यूज आर्टिकल छपा रहेगा, लिखा रहेगा 2025 से B.Ed बंद, 2030 के बाद B.Ed नहीं रहेगा मान्य। तो इस तरह से देखकर आदमी कंफ्यूज होता रहता है, ठीक है। तो ये तो मैं बात बता रहा हूं कि भाई कैसे कट क्यों रहा है, तो जो भी बातें मैं समझा रहा हूं अगर आप पूरा डिटेल में देख के समझ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा एग्जैक्टली क्या चीज है। और मेरे कहने पर भी मत जाओ यार, मैं भी कोई नहीं हूं कहने वाला। और तुमका पांच मिलियन है, पांच मिलियन पर कटने का ज्यादा रहता है जिसका कोई पांच मिलियन सब्सक्राइबर हो, क्योंकि मैंने देखा है इतने बड़े बड़े यूट्यूब वाले आपको पूरा गलत Information दे रहे हैं just because of one single reason. गलत Information नहीं दे रहे हैं, उनको घंटा फर्क नहीं पड़ी, उनके पास टाइम नहीं है, कंफ्यूजन फैल रहा है तो फैलने दो, दोबारा दूसरा वीडियो भी उन्हीं के पास देखने जाओगे। एंड नोबडी is like कि एनईपी रीड करें। तो मैं एक ही चीज आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। उस पर आने से पहले, उसके आ, उस पर आने से पहले दो तीन जो क्वेश्चन मैं चाहता हूं कि आप खुद से पॉन्डर ऑन करिए, अपना दिमाग यूज करिए ताकि आपका सी ना कटे। तुम देखोगे 2022 के बाद से गवर्नमेंट जो है ना बहुत ज्यादा सीयूईटी पर जोर दे रही है, ठीक है। तो इसी सीयूईटी के थ्रू B.Ed में भी एडमिशन हो रहा है, ठीक है। इसी सीयूईटी के थ्रू B.Ed में भी एडमिशन हो रहा है। इनफैक्ट बहुत सारे अलग-अलग पेपर कोड डिजाइन किए जा रहे हैं, ठीक है। जो प्रेजेंट में मैं जिस B.Ed की बात कर रहा हूं, जो कि ग्रेजुएशन के बाद होता है दो साल का, उसके रिगार्डिंग बात हो रहा है। तुम देखोगे पीजी का तमाम जो सब्जेक्ट है, एडमिशन हो रहा है तमाम यूनिवर्सिटीज में पीजी वगैरह का, उस सब देखोगे सीयूईटी से हो रहा है। तो पहला क्वेश्चन मेरा आपसे है कि अब अपना कॉमन सेंस यूज़ कर भाई, अगर गवर्नमेंट को बंद करना होगा, गवर्नमेंट को बंद करना होगा तो 2022 से ये सीयूईटी का जो है ढिंडोरा क्यों पीट रहे हो फिर? फिर तो जो जैसे चल रहा था उसी सिस्टम को एक साल, दो साल और यूज़ करते और फिर बंद कर देते, B.Ed वाला बंद कर देते। ठीक है, आप तो ये भी कहा जा रहा है कि ग्रेजुएशन के बाद कोई फोर्थ ईयर में रहेगा तो डायरेक्ट जो है अगर 75 परसेंट मार्क्स है तो डायरेक्ट पीएचडी का पेपर दे सकता था तो पीजी की भी आवश्यकता नहीं है। तो बंद कर देते तो फिर इतना सीयूईटी का ढिढोरा लेके पीटने की ज़रूरत क्या कि सीयूईटी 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 प्लस साथ में एक चीज़ आपने और सुना होगा, एक तो क्वेश्चन तुम ये पॉन्डर करो, दूसरा ये लोग कह रहे हैं, कौन लोग कह रहे हैं मतलब आप बेवकूफ़ बन रहे हो तो उसमें अलग बात है, खैर। क्या कह रहे हैं कि यार अब ना पीजी के बाद जो है B.Ed वन ईयर का होगा। इस पे मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है कि ये वन ईयर का होगा, लेकिन तुरंत में अभी नहीं हो रहा है, कुछ समय बाद होगा। तो क्वेश्चन ये उठता है कि अब जब तुम कह रहे हो कि B.Ed वाला मान्य नहीं रह जाएगा, अब क्लास ट्वेल्थ के बाद आईटीईपी वाला देना होगा, फोर ईयर वाला B.Ed कोई जॉब मिलेगा, तो फिर ये बात कहाँ से आ रही है कि पीजी के बाद वन ईयर होगा, क्योंकि वन ईयर का B.Ed होगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में लिखा है। अगर न्यू एजुकेशन पॉलिसी में यही लिखा है तो फिर ये बात कहाँ से उड़ रही है 2030 के बाद B.Ed मान्य नहीं रह जाएगा, अगले साल से B.Ed वैल्यू नहीं है, दो साल वाला बंद हो जाएगा और जॉब के लिए एलिजिबल नहीं है। अरे भाई जब बंद ही हो रहा है तो फिर ये बात कहाँ से आ रही है कि पीजी के बाद B.Ed एक साल का होगा? ये बात आ कहाँ से रही है कि पीजी के बाद B.Ed एक साल का होगा? क्यों? क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में वो वाला एक लाइन पढ़ ली है। अब देखो ये सब लाइंस बिक क्यों रहे हैं, क्योंकि पीजी के बाद B.Ed एक साल का होगा, ये बड़ा टेम्पटिंग होता है लोगों के लिए, अच्छा दो साल की जगह एक ही साल में कर लेंगे। तो सीधे जितना भी अटेंशन कैचिंग हेडलाइंस होता है आप वहाँ पर पहुँच जाते हो। जैसे कि कई जगह तुमको देखने के लिए मिलेगा 2025 से B.Ed होगा बंद, 2025 से B.Ed होगा बंद, ठीक है, मैं भी लिख दे रहा हूँ, ठीक, मैं राइटिंग इग्नोर करिएगा मेरी, होगा बंद, ठीक है, ठीक है, 2020 से B.Ed होगा बंद, ठीक है। अब ऐसा न्यूज़पेपर में कोई आर्टिकल लिखा होगा, तुम बस पढ़ लिए, उन्होंने हिंदुस्तान टाइम का आर्टिकल चिपकाया और समझाने लगे दोस्तों B.Ed बंद हो जाएगा, बहुत कॉशियस रहेगा, ये रहिएगा, वो रहिएगा। एंड इतने बड़े बड़े वाले बड़ी बड़ी अकेडमीज और बड़े बड़े एडटेक फर्म जिनका बिलियन बिलियन डॉलर वैल्यूएशन है, उस पर टीचर्स कुछ भी बता रहे हैं भाई। अब आप देखिए 2025 में B.Ed होगा बंद, इस हेडिंग का क्या मतलब है? तुम्हें नहीं पता है तो तुम्हें बात पता होनी चाहिए कि पहले क्या होता था ना, बहुत सी ऐसी संस्थाएँ थी जहाँ क्लास ट्वेल्थ के बाद ही आप B.Ed कर सकते थे। तो उसमें होता क्या था ना, वो 4 ईयर B.Ed होता था। 4 ईयर B.Ed में क्या होता था बेसिकली, साथ में तुमको ट्वेल्थ के बाद 4 ईयर B.Ed में ये लोग करते क्या थे, बीए प्लस B.Ed, ठीक है, बीएससी प्लस B.Ed, ठीक है, बीकॉम प्लस B.Ed, इस तरह की डिग्री के कोर्सेज होते थे, ठीक है, जो कि चार साल तक चलता था, जो कि चार साल तक चलता था। और ये इंडिया में बहुत कम जगह पर होता था, जिसमें एनसीईआरटी आरआई सबसे टॉप में, जहाँ क्लास ट्वेल्थ के बाद इस तरह कोर्स देखने के लिए मिलता था। ये जो सिस्टम है ना, ये वाला जो सिस्टम है, इसको रिप्लेस कर दिया गया है क्लास ट्वेल्थ के बाद नए सिस्टम से, जिसको कहा जा रहा है आईटीईपी, आईटीईपी, ठीक है, ठीक है, ITEP, national common entrance test, NCET के थ्रू हो रहा है आईटीईपी। इसको रिप्लेस कर दिया गया आईटीईपी से, और आईटीईपी भी फोर ईयर का ही है।
आईटीईपी भी फोर ईयर का ही है। तो ये बंद हो रहा है और ये आईटीईपी वाला B.Ed शुरू हो रहा है फोर ईयर का, जो कि एक तरह से इंटीग्रेटेड है, सेम मॉडल है, सेम मॉडल है, बस जो इसमें सिलेबस है, जो पढ़े ओढ़ोगे वो डिफरेंट है। तो इसको हटा करना तो 2025 में B.Ed होगा बंद, बिल्कुल ये वाला बंद होगा और इसकी जगह ये होगा। तो क्या फर्क पड़ रहा है? अगर तुम्हारा कोई छोटा भाई या तुम ही खुद क्लास ट्वेल्थ के बाद प्रिपेयर कर रहे हो तो क्या फर्क पड़ रहा है? ये बंद रहा है, ये भी चार साल का चल रहा था, ये भी चार साल का चल रहा था, और ये लोग जो कर चुके हैं ये अभी भी इक्वली जॉब के लिए एलिजिबल रहेंगे, आगे भी एलिजिबल रहेंगे, ये सब भी एलिजिबल रहेंगे। तो बस यही हो गया, 2025 के बाद B.Ed बंद होगा, तुम जाके किसी भी आर्टिकल में पढ़ लेना, यही लिखा होगा। फिर दूसरा क्वेश्चन उठता है कि सर मैं तो ग्रेजुएट हूं, तो क्या ग्रेजुएशन के बाद 2025 से B.Ed होगा कि कोई दीदी भैया जिनका एक मिलियन है वो बता रहे हैं आपको तो उनकी बात पे बिलीव करना है? क्या 2026 में होगा, क्या 2027 में होगा ग्रेजुएशन के बाद? क्वेश्चन ये उठता है। क्या कुछ समय बाद, कुछ समय बाद, एक साल दो साल बाद, क्या पीजी के बाद जो है B.Ed वन ईयर का होगा 2027 में लेट से, 2028 में लेट से, ठीक है, क्या होगा B.Ed वन ईयर? यस, ये सब भी होगा और इसमें से कुछ नहीं बंद हो रहा है। कोई ग्रेजुएशन के बाद आ रहा है तो उसको लेटरल एंट्री B.Ed वाला माना जाएगा, वो तीन साल का ग्रेजुएशन प्लस दो साल का B.Ed करेगा, कोई पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो उसका एक साल वाला B.Ed करेगा, कहीं कुछ हटाया नहीं गया है। तो फिर वो यूट्यूब पर जो पांच मिलियन जो आपका बिलीफ पॉइंट बना हुआ है वो क्या है, थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूं। और ये आप मेरे कहने पर मत जाइए, देखिए आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा, मेरे कहने पर मत जाओ, आप इस बात को समझिए कि मैं कोई चीज एक्सप्लेन कर रहा हूं तो कैसे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है। मैं आपको एक एक डॉक्यूमेंट पूरा दिखाऊंगा। अब ये भैया गूगल है, ठीक है, पता है, अभी कई बुद्धिजीवी आएंगे नीचे गाली वाली देंगे, शॉर्ट में समझाओ इतना लंबा लपेट के आ रहे थे ये वो, क्योंकि भाई ढंग के सिस्टम पे बिलीव करने के लिए शांति से थोड़ा आपको देख के समझना पड़ेगा पहले, ठीक है। मैंने एनईपी लिख दिया गूगल पर, तो मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर चला जा रहा हूँ, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वेबसाइट पर चला जा रहा हूँ। न्यू एजुकेशन पॉलिसी की जो वेबसाइट है ये वहां पर तुम खोलोगे तो तुमको पूरा ऐसा डॉक्यूमेंट मिल जाएगा, ठीक है, पूरा तुमको ऐसा डॉक्यूमेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी डॉक्यूमेंट में तुमको देखने के लिए मिल जाएगा जहां पर ये लोग B.Ed वीएड के रिगार्डिंग बात कर रहे होंगे, ठीक है। ये ये पूरा यही गवर्नमेंट का करिकुलम है, तुमको पता है ना, न्यू एजुकेशन पॉलिसी भारत सरकार ने जारी किया है ट्वेंटी ट्वेंटी में, ठीक है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जिसको कहा जा रहा है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो लेटेस्ट एजुकेशन पॉलिसी है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी। तो इसमें देखोगे तुमको ये सब देखने के लिए मिल जाएगा, सारा कुछ दिया हुआ है, कैसे कैसे क्या शिक्षा व्यवस्था बनने वाली है, क्या नहीं बनने वाली है, उसी में से ये मॉडल आपको देखने के लिए मिल रहा है। देखो ये चीज I just show you, जैसे देखो ये जो रिसेंटली स्कूल के सिस्टम में करिकुलम में कुछ चेंजेस की बात की गई है कि ये वाला स्टेज फाउंडेशनल होगा, ये प्रिपरेटरी होगा, ये मिडिल होगा, ये सेकेंडरी होगा, ये कहां से आया है? ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी से आया है। उसी एनईपी में जब तुम ये सीधा तुम जाना पॉइंट नंबर फाइव टू फाइव और सब पॉइंट ट्वेंटी थ्री तुम रीड करना, ठीक है, थोड़ा भी पढ़े लिखे होगे तो भाई मेरी बात तुम इजीली कैच कर लोगे। क्या लिखा हुआ है देखिए, By 2030 the minimum degree qualification for teaching will be 4 year integrated B.Ed, ठीक है। 2030 तक, 2030 तक मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो B.Ed का जो बाद में सेट होगा, ठीक है, जस्ट अ सेकंड, हाँ हाँ तो क्या लिखा हुआ By 2030 the minimum degree qualification for teaching will be four year integrated B.Ed 2030 तक सरकार एक ऐसी व्यवस्था बनाएगी कि टीचर का क्वालिफिकेशन जो रहेगा फोर ईयर integrated B.Ed वाला रहेगा। तो इसमें कहीं लिख रहा है क्या कि तुम्हारा नहीं रहेगा या तुम मान्य नहीं हो? पहला चीज। दूसरा चीज, इस बात को मैं सब्सटेंशिएट कैसे कर रहा हूं, देखो, degree that teaches a range of knowledge, content and pedagogy includes strong practicum training in the form of student teaching, teaching at local level. ये यहां पर ये फुल स्टॉप लगा है भाई, ये कंप्लीट हो गया सेंटेंस, ठीक है, कंप्लीट हो गया। क्या लिखा हुआ आगे पढ़ो, खुद से आप रीड करिए, मेरे साथ रीड करिए, अपने माइंड में रीड करो भाई, हिंदी मीडियम के तो भी रीड करो भाई। The 2-year B.Ed program will also be intended only for those who have already obtained bachelor's degree. जो दो साल का B.Ed है वो ऐसा ही चलेगा। The 2-year B.Ed program will also be intended only for those who have already obtained bachelor's degree. Bachelor degree माने BA, BSc, BCom, BTech, MBBS, कुछ भी तुमने बैचलर का डिग्री ले रखा है तो दो साल का B.Ed उनके लिए वैसे ही इंटेंडेड रहेगा। यही तो मतलब निकल रहा है, और क्या मतलब निकल रहा है, इतना थोड़ी दिमाग लगाना है इसमें, यही तो मतलब निकल रहा है। The 2-year B.Ed program will also be offered by the same multidisciplinary institution offering the 4-year integrated B.Ed and will be intended only for those who have already obtained bachelor's degree. तो फिर क्या कहा जा रहा है कि बंद हो जाएगा दो साल वालों के लिए? अरे यार, दो साल वालों के लिए कुछ नहीं बंद होगा। बस इस बात को तुम ऐसे समझ लो कि इंडिया में तमाम ऐसे B.Ed के कॉलेज है ना जो स्टैंड अलोन केवल B.Ed के कॉलेज है। स्टैंड अलोन B.Ed के कॉलेज है मतलब केवल और केवल B.Ed, केवल और केवल B.Ed. जैसे Delhi Bytes है तो हम लोग क्या है, हम लोग teaching के फील्ड में इंटर्नशिप भी कराते हैं, करा रहे हैं बच्चों को, हम डी ट्रिपल एस बी का भी प्रिपरेशन करा रहे हैं बच्चों को, कराते हैं, ठीक है। प्राइवेट जॉब में भी कैसे जाना है ये भी करा रहे हैं हम। ऐसा तो है नहीं कि हम लोग लेके बैठे हुए हैं केवल कि नहीं नहीं सिर्फ स्टैंड अलोन एकदम B.Ed पर काम करेंगे। टीचर एजुकेशन का दायरा बहुत बड़ा है, B.Ed हो सकता है, डीएलएड हो सकता है, D triple S B, K V S, N V S का हो सकता है, प्राइवेट में teaching हो सकता है, स्किल टेक्नोलॉजी के साथ teaching का इंप्रूव होना चाहिए, बहुत सारा डायमेंशन है हमारे पास उसको काम करने के लिए, तब कंप्लीट होलिस्टिक मिला के Delhi Bytes बनता है, ठीक है, कंप्लीट होलिस्टिक मिला के Delhi Bytes बनता है। अब यही बात आपको यहां भी समझना है। कुछ ऐसे कॉलेजेस होते हैं जो पिन पॉइंटेड केवल B.Ed का प्रिपरेशन कराते थे, चार कमरे का कॉलेज खोल लिए, मान्यता ले लिए, केवल B.Ed करा रहे हैं। तो ऐसे संस्थाओं को सरकार ने कहा भैया तुम 2025-26 तक अपना बोरा बिस्तर बांधो और हटो बीच से, ठीक है। यही संस्थाएं जो 4 ईयर integrated B.Ed है, क्योंकि बात समझिए 4 ईयर integrated B.Ed में तुमको BA B.Ed, BSc B.Ed, BCom B.Ed साथ में कॉम्बिनेशन दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं ना होता है कि जो कॉलेज B.Ed खोलने के लिए कॉलेज को जो मानक चाहिए वही ग्रेजुएशन के कॉलेज के लिए भी है। ग्रेजुएशन के कॉलेज के लिए मानक ज्यादा बड़े हैं। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल दें, अगर B.Ed का कॉलेज खोलने के लिए तुमको पच्चीस हजार स्क्वायर फीट जमीन चाहिए तो पता चलेगा तुमको डिग्री कॉलेज खोलने के लिए साठ हजार स्क्वायर फीट जमीन चाहिए। तो डिग्री कॉलेज खोलोगे तो पहले बीए, बीएससी, बीकॉम का पूरा अलग से क्लासरूम स्ट्रक्चर, फिर सामने वो बच्चा जब चला जाएगा तो B.Ed वाले बिल्डिंग में जाएगा, तो इस तरह से होगा। तो उतना बड़ा स्ट्रक्चर बनाना होगा। तो इसीलिए सरकार बार बार multidisciplinary इंस्टीट्यूशन कर रही है।
Multidisciplinary institution. तो यही जो 4 ईयर B.Ed वाले multidisciplinary इंस्टीट्यूशंस हैं, इन्हीं को बोला जाएगा कि तुम ही ये 2 साल वाला भी कराओगे, लेकिन चलता रहेगा। 2 साल वाला क्यों कराओगे? क्योंकि कोई और कराएगा तो ठीक तरीके से करवा नहीं रहे ना सब, कहीं से भी होगा क्या कि एडमिशन ले लिए, पैसा दे दो, प्राइवेट से करा देंगे, B.Ed ये करा देंगे, कॉलेज नहीं आना पड़ेगा, ये सब प्रॉब्लम हो रहा है। तो वही संस्था जो है आपको ग्रेजुएशन भी करवाएगी, तो इसलिए कहा जा रहा है, इसी multidisciplinary इंस्टीट्यूशन को कहा जा रहा है multidisciplinary इंस्टीट्यूशन। मतलब क्या, वो B.Ed, MEd, PhD, degree in education, कई चीज आपको देगा, ठीक है, और साथ में ग्रेजुएशन भी दे रहा है, तो एक पूरा एक इकोसिस्टम बना रहेगा टीचर एजुकेशन वाला उस संस्था में, उसी को multidisciplinary इंस्टीट्यूशन कहा जा रहा है। The 2-year B.Ed program will also be offered by the same multidisciplinary institutions offering the 4-year B.Ed program. जो 2-year B.Ed वाला वही लोग इंस्टीट्यूशन ऑफर करेंगे जो 4-year B.Ed ऑफर कर रहे हैं, and will also be intended only for those who have already obtained bachelor's degree. केवल उनके लिए होगा जो ऑलरेडी बैचलर्स डिग्री ले चुके हैं अदर specialized subjects. भैया ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी में लिखा हुआ है, तो तुम किसी भी 1 मिलियन 2 मिलियन, इतनी देर से मैं बार बार कह रहा हूं, क्यों कह रहा हूं, ऐसा नहीं कि उनको तंज कसने के लिए, आपने कोई भी वीडियो देख लो, कभी मैं इस तरह का टारगेट नहीं करता हूं, लेकिन यार दिस इज टू मच यार, मतलब नौटंकी हो गई है। B.Ed करने के नाम पे तो नौटंकी चल रही है कि नौटंकी के नाम पे बेवकूफ बनाओ, क्योंकि कोई भी उठा के पढ़ नहीं रहा है, कोई भी उठा के पढ़ने के लिए रेडी नहीं है इसको, बस न्यूज़पेपर का आर्टिकल खोल के शुरू होगा, ये बंद हो जाएगा, वो बंद हो जाएगा। क्योंकि यार आपके बेसिस ऑफ नॉलेज क्या है, तुम किसी और से क्यों समझ रहे हो, सिर्फ किसी का 4 मिलियन फॉलोअर है वो आगे बकवास कर रहा है तो मान लोगे। अरे यार तुम खुद एनईपी उठा के पढ़ लो भाई, यहाँ पर सिंपल सा लिखा होता है 2 year B.Ed program will also be offered by the same multidisciplinary institution. वही इंस्टीट्यूशन जो 4 ईयर इंटीग्रेटेड कराएगा, 2 ईयर वाला कराएगा, 1 ईयर वाला कराएगा, बीए बीएससी बीकॉम भी कराएगा, सो दैट एक बहुत बढ़िया सा कॉलेज का एक इकोसिस्टम बने कि बच्चा वहीं से B.Ed करके सामने बीए करके B.Ed वाले ब्लॉक में चला जाए, बीएससी करके B.Ed वाले ब्लॉक में चला जाए, ग्रेजुएशन कहीं से और से करके आ रहा है तो उस ऐसे संस्था में जाए जहां पर टीचर एजुकेशन को बहुत इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, तो उस multidisciplinary इंस्टीट्यूशन के रिगार्डिंग बात किया जा रहा है। फिर साथ में आगे भी लिख रहा है, These B.Ed programs may also be suitab-, uh, suitably adapted as 1-year B.Ed program and will be offered only to those who have completed the equivalent of a 4-year multidisciplinary bachelor's in that specialty. All such B.Ed degrees would be offered by accredited multidisciplinary higher education. यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, who have completed the equivalent of 4-year multidisciplinary bachelor's degree or who have obtained master's degree in specialty. Master's degree कि मास्टर्स के बाद जो है B.Ed कितने साल का हो जाएगा, 1 ईयर का, उसके लिए 1 ईयर का रहेगा। यहां पर लिखा हुआ है 1 ईयर B.Ed, ठीक है। ये बातें कहां लिखी हुई है, ये एनईपी में ही लिखी हुई है। तो ये 1 ईयर B.Ed के रिगार्डिंग बात कर रहा है। तो अब बच्चा पूछ रहा है अरे सर 1 ईयर B.Ed शुरू हो गया क्या, 1 ईयर B.Ed शुरू हो गया क्या? अब देखो तुम्हारा कट क्यों रहा है, न्यूज़पेपर के आर्टिकल में पढ़ रहा हूं इस साल से होगा 1 ईयर का B.Ed, इस साल से होगा 1 ईयर का B.Ed। अरे यार देखो तुम्हें डिग्री को लेकर मजाक सूझ रहा है, लेकिन जो चीज जिस तरह सिस्टम में बनाया गया वो हर जगह ये वाला सिस्टम नहीं, अभी सिस्टम खत्म हो रहा है कि कॉलेज मत आना, बस पैसा देकर डिग्री ले लो, ठीक है, ये सब बंद हो रहा है। इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है, 1 ईयर वाला शुरू क्यों नहीं हुआ है? देखो यार एक नए संस्था को पूरा लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, और ऐसा नहीं है कि रात में लाइसेंस के लिए अप्लाई किया और सुबह मिल गया। एक बहुत बड़ी संस्था को पूरा अप्लाई करना पड़ेगा, वो बीए करवाएगा, बीएससी करवाएगा, बीकॉम करवाएगा, और भी कोई डिग्री कोर्स रहेगा तो कराएगा, ये अलग ब्लॉक, यहाँ अलग बच्चा अलग पढ़ रहा है। फिर यहाँ पर एक B.Ed का ब्लॉक रहेगा, ठीक है, कि यही बच्चा B.Ed भी कर रहा है। B.Ed इन सेंस कि टीचर एजुकेशन के फ़ील्ड का एजुकेशन का एक पूरा ब्लॉक रहेगा, डिपार्टमेंट ऑफ़ एजुकेशन रहेगा उस संस्था में। फिर होगा क्या, ये बच्चा जब वहाँ जाएगा तो उसको जो है फोर ईयर इंटीग्रेटेड वाले में है आईटीईपी में तो इसको यहीं से हो जाएगा। तुम ग्रेजुएशन के बाद आओगे तो टू ईयर वाला यहाँ होगा, तुम पीजी के बाद आओगे तो वन ईयर वाला भी उसी डिपार्टमेंट रहेगा। इस पूरे कैंपस में सारा कुछ होगा, इस तरह का एक multidisciplinary इंस्टीट्यूशन होगा। तो गवर्नमेंट ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी में एक प्रपोजल दिया है कि ऐसे ही काम होना है, इस करना, तो इस तरह का संस्था स्टैब्लिश करना ना इतना आसान नहीं है। तुम्हारे पास दस करोड़ रुपए भी रहेगा तो भी ऐसा नहीं तुम स्टैब्लिश कर लोगे, पचहत्तर लेवल पर लाइसेंस लेना पड़ता है। और करिकुलम तो डिजाइन नहीं है ना पहले से, आप टीचर के नजरिए सोचिए। जैसे देखिए देखिए आप चाहे मेरे को यूट्यूब पर देख रहे हैं, मैंने कॉलेजेस में भी जो है गेस्ट लेक्चर वगैरह ले रखा, तो टीचर्स की पर्सपेक्टिव से सोचिए भैया, सोचो वन ईयर का B.Ed वाला का क्या B.Ed का करिकुलम होगा जो B.Ed में पढ़ाई करेगा। वो सब जो करिकुलम सिलेबस अभी डिजाइन ही नहीं है, अभी तक केवल टू ईयर वाले का बना हुआ है। तुम बिलीव नहीं करोगे आईटीईपी वालों का भी करिकुलम ना एकदम जो है अभी खटाई में चल रहा है। कई बार जो संस्थाएँ हैं उनको एग्जैक्टली पता ही नहीं कि आईटीईपी में किस तरह से पढ़ाना है। बीए बीएससी बी कॉम पढ़ा रहे थे, साथ में एजुकेशन को कैसे इंटीग्रेट करके पढ़ाना है, अभी सिलेबस वगैरह सब रेडी हो रहा है, ठीक है। इसीलिए टाइम लग रहा है कि सर वो वन ईयर वाला कब शुरू होगा, आईटीईपी वाला कब शुरू होगा। तो देखो इसी में गवर्नमेंट जल्दी जल्दी आईटीईपी वाला शुरू कर दी है। अब मेरी बात को समझने के लिए तुम ऐसे भी समझ लो, तुम अभी तक हार्डली ही कोई ऐसा प्राइवेट संस्था जानते होगे जहाँ पर आईटीईपी वाला फोर ईयर इंटीग्रेटेड वाला B.Ed हो रहा हो, हार्डली कोई संस्था जानते होगे। क्यों? क्योंकि इसको इंप्लीमेंट करने के लिए सरकार की तरफ से फंड, सरकारी इंस्टीट्यूशन, वो सब होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि अगले दिन से ही वन ईयर B.Ed वाला इंप्लीमेंट कर दे। तो उस तरह का एक संस्था पूरा स्टैब्लिश होना होगा, इसलिए तुमको प्राइवेट में नहीं दिख रहा है वो। तुमको मैं ये भी दिखा दे रहा हूँ, एनसीटीई नेशनल कॉमन वो आईटीईपी, ठीक है, ठीक है, नेशनल काउंसिल, एक सेकंड, हाँ, integrated teacher programme आईटीईपी, ये एक सेकंड रुक जाइए, इसका जो एडमिशन हो रहा है इसको भी आप चाहो तो देख लो। अ, अरे यार जस्ट अ सेकंड, सिंपल सा ये कर दीजिए आईटीईपी, ठीक है, हाँ एनसीईटी, हाँ ये जो वेबसाइट है नेशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, यही ना आईटीईपी वालों का पेपर करा रहा है, just for your example, just for आपके समझने के लिए। तो अब तुम देखोगे इसमें जितने भी नीचे संस्थाओं का नाम मेंशन्ड है जो आईटीईपी वाला करवा रहा है, तुम देखोगे सारे संस्था सब के सब गवर्नमेंट कॉलेज हैं, सब के सब जो इंटीग्रेटेड वाला करवा रहे हैं, बीएससी B.Ed, बीए B.Ed, देखोगे सब के सब गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, सब, एक भी तुमको प्राइवेट नहीं दिखेगा, हार्डली ही कोई तुमको इसमें प्राइवेट दिखेगा, क्योंकि इतना तुरंत लेवल पर ना प्राइवेट संस्थाओं के लिए इंप्लीमेंट करना इतना ईजी नहीं है जो आपको वो चल रहा है। तो बेसिकली B.Ed के रिगार्डिंग चल रहा है ये। तो वो जो तुम न्यूज में देख रहे हो भैया, वो बेचने वाले आर्टिकल्स हैं, मैं बात को इतना डिटेल में एक्सप्लेन किया हूँ, बच्चा पूरा स्किप करेगा अभी तुम कुछ समय बाद कमेंट पढ़ना चाह रहे जो गाली भी दिए रहेंगे पूरी बात को सुनने समझने के बजाय। खुद एनईपी खोल के रीड कर लो, किसी से क्यों पूछ रहे हो? ठीक है, खुद एक बार एनईपी खोल के रीड कर लो भाई, तुम्हारे करियर की बात है, तुमको अपना करियर बनाना है, भविष्य बनाना है, सही तरीके से रीड करके जाओगे तो सही संस्था में पहुंचोगे और इजीली सेलेक्ट हो जाओगे जॉब वॉब में भी। नहीं गवर्नमेंट तो बहुत अच्छे प्राइवेट जॉब में आप सेलेक्ट हो जाओगे। तो जो पूरा बात मैंने एक्सप्लेन किया, आप उसको उस नजरिए से समझिए कि वो संस्था उतना आसान नहीं एस्टैब्लिश करना प्राइवेट वाला, गवर्नमेंट धीरे धीरे कर रही है, वो 4 ईयर B.Ed वाला भी लोग इंप्लीमेंट किए हैं, फिर वहीं पर वो 2 ईयर वाला भी शुरू होगा। जो तमाम ऐसे कॉलेज थे जो केवल 2 ईयर का B.Ed करा रहे थे, कुछ और नहीं कराते थे कि तुम आओ भी मत, अटेंडेंस लगा के तुमको केवल जो है डिग्री दे दिया, उन संस्थाओं को बंद किया जाएगा। इन्हीं जगहों से 2 ईयर वाला B.Ed भी होगा और 1 ईयर वाला B.Ed भी इन्हीं से होगा। एक पूरा एजुकेशन का कॉलेज का एक इकोसिस्टम शुरू होगा। तो ये ओवरऑल चल रहा है। बाकी B.Ed बंद होगा, बंद होगा, टोटल नौटंकी चल रही है एकदम यूट्यूब पर, ये न्यूज़पेपर आर्टिकल अगर बंद होगा तो आप गवर्नमेंट का आर्टिकल दिखाइए, न्यूज़पेपर मत दिखाइए कि हिंदुस्तान टाइम में लिखा है, वो तो कल बदल जाएंगे। ठीक है, तमाम ऐसी कंपनियां बड़ा बड़ा जो है भ्रामक विज्ञापन डालती हैं, अगले दिन माफी मांग लेती है, माफी मांगेंगे इतना छोटा सा कॉलम में तो पता भी नहीं चलेगा। तो तुम उस लेवल पर दिखाओ कि गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट में कहाँ लिखा है। मैं आपको दिखा रहा हूं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बात क्लियरली मेंशन्ड है, बस उसको समझ का फिर है। आप खुद फिफ्थ पैरामीटर ट्वेंटी थर्ड सब पॉइंट में पूरा पढ़ लीजिए, ऑटोमेटिक आपको पूरा मतलब निकल जाएगा। That will be all. बाकी आप Delhi Bytes को सब्सक्राइब कर सकते हैं। टीचर एजुकेशन रिसोर्स वाला टेलीग्राम ग्रुप मस्ट है ज्वाइन करने के लिए। बहुत जल्द Delhi Bytes का इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू होगा। किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में आप जाना चाहते हैं, ऑब्वियसली वो पेड इंटर्नशिप होगा, तो आप कैसे जॉब अप्लाई करें, कैसे जॉब के लिए रेडी होना है, कैसे आपको जॉब में एडवांटेज मिलेगा, वो सब कुछ सारा एक्सप्लेन होगा, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। Subscribe Delhi Bytes, best wishes, God bless you all, and yes, do share this video with others. Best wishes.